बिस्मिल्यारमनेरीम, अस्सलाम लेकुम 11G मार्केटिंग के प्लेट फार्म से मैं हूं मुखातम मुहम्मद साइद आज मैं अपने वीवर्स के लिए एक बहुत ही आउट क्लास घर लेकर आया हूं अगर मैं गली की बात करूं तो बहुत खुब्सूरत गली है काफी चोड़ी गली है और इसके सामने है कनाल के घर जो के डबर रोड की बैक सैड़ वाली गली है यह रैंप की बात करूं तो बहुत प्यारा रैंप है यहां पे भी दो गाड़ियां खड़ी हो सकती हैं अगर मैं यह लॉन की बात करूं तो यह लॉन है छोटा सा बहुत ही खुशूरत लॉन अब हम चलते हैं घर के अंदर आपको मैं अंदर से घर विजड कराता हूँ इस टैम में आगे हूँ कार पार्किंग में यहां पे दो गाड़ियां बड़ी साडान गाड़ी बड़ी खड़ी हो सकती है अगर मैं बात करूं तो यह है यहां पे पानी वाला टैंक है जिसमें पा विवर सिस्टेम में हूँ, सिटिंग एरिये में, और मैं अगर बात करूँ तो ये है मीडिया वाल, और इसका काफी बड़ा स्पेस है सिटिंग एरिया, और साथ इसके है ड्राइंग रूम, इस टेम में ड्राइंग रूम में खड़ा हूँ, अगर मैं बात करूँ सिलिंग की तो बहुत ही खुबतुरत सिलिंग है फनूस लगे वे हैं पंखे लगे वे हैं यो और यह लगी वी है विंडो विंटिलेशन के लिए और यह गेट है जो के आपके गेस्ट में आपके घर के अंदर इंटर होना है जो वुड वरक है इसका टोटल ब्राउन ब्लैक पालिश हु लग रही और यह है बरतंद होने की जगा विंडो विंटिलेशन के लिए यह है वुड एंट इसके ऊपर जैक लगे हुए हैं जो के अराम से खुलते हैं और अराम से बंद हो जाते हैं और यह लगावा है हुड बर्नल और यहां पर भी कैबने हुड वरक में हैंडल बड़ बहुत प्यारे लगे वे हैं और साथ इसके यहां पर वाश्रूम है इस बैट के साथ अटेच वाश्रूम है सीट लगी वी है इंगले शावर लगा हुआ है टैल्स लगी वी है वाश्रूम में अब हम चलते हैं ग्राउंट पोर्शन के दूसरे बैड में यहां पर भी विंड लगे हुए हैं बहुत प्यारे अब हम चलते हैं इसके वाश रूम में यह है इसका वाश रूम इंगले सीड लगी है टैल लगी है डिफरेंट कलर की टैल है अब हम चलते हैं वीवर्स यह था ग्राउंड पोर्शन जो हमने आपको विजड कराया है अभी हम चलते हैं अपर प यह ग्रिल जो के सेफटी के लिए भी है और इसके ओपर भी ब्लैक पेंट हुआ है जो के बहुत अच्छा है वीवर्स अब मैं इस टैम अपर पोर्शन पे पहुंच चुका हूं एक खीड़ी यह साथ ही अपर पोर्शन पे च्छत पे जाती है और यह है अपर पोर्शन का गे लिज़र्ट कराता हूँ जो कार पार्किंग के उपर होता है कैबनेट बनीवी है गलास लगे हैं बहुत ही खुप्तुरत है और काफी बड़ा रूम है यह इसको अब ऐसे मास्टर बैड यूज़ कर सकते हैं काफी बड़ा और इसको ड्राइंग रूम भी यूज़ कर सकते और यह है इसके साथ वाश रूम वाश रूम की बात करूं तो काफी बड़ा वाश रूम है यह लगावा है शावर और लगावा है ब्रैंट की चीज़ें लगी वी है यह लगी भी है वैनिटी बहुत खुर्शूरत है प्याला नुमा बहुत अच्छी लग रही है अब हम sitting area में sitting area बहुत बड़ा sitting area है मैं आपको बताता चलूँ मैं इन्शालाँ आपको हर वीडियो में इसके बारे में ब्रीफ करूंगा properly size क्या है room का size क्या है ये भी पूरी वीडियो देखें ताके आपके पास पूरा इसकी information और demand किया है हर चीज का आपको पता चल सके ये है media wall और open kitchen साथ ही इसके बहुत ही out class open kitchen है जो के different color की tail लगा के और ये marble लगा के इसको खुबसूरत किया गया है बरतन दोने के लिए जगा है windows ventilation के लिए और ये बने है wooden cabinet जो के बहुत खुबसूरत है और hood लगा हुआ है बरनल लगा हुआ है और ये भी cabinet handle lock चोटे चोटे लगे हुए जो बहुत खुबसूरत है अब हम चलते हैं इसके room में upper portion के room में और यहां पे भी cabinet बनी हुई है wooden में जो के बहुत लसानी की proper sheet लगी है और ये है इसका washroom washroom में different color की tile लगी हुई है seat लगी हुई है brand की नल लगे हुई है अब हम चलते हैं इसके upper portion के दूसरे master bed में ये है दूसरा master bed lighting, snooze, ceiling windows, ventilation के लिए और साथ ही बनी हुई है cabinet लसानी की sheet में बनी हुई है wooden में और लसानी में इसको त्यार किया गया है बहुत ही खुपतुरत है ये और कपड़े स्तरी करकर रखें या फोल्ड करकर रखें और साथ ही इसके ये है washroom different color की tile लगी भी है बहुत खुपतुरत washroom त्यार किया गया है ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हम लेकर आये थे आप के लिए एक 35 by 65 का घर टॉप सिटी A ब्लॉक में जो के बहुत ही खुपतुरत लोकेशन पे है और कीमत की अगर मैं बात करूँ तो 4 करोड 70 लाक रपेज की डिमांड है और मजीद डेटेल के लिए मुझे कमेंट्स करें या मेरे नमबर पे रापता करें मजीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का बटन दबाएं तके रियल स्टेट के मतलग जितनी वीडियो हैं वह आप तक पहुंच सके मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ अल्ला आफिस